मैं पहले वे प्रिपोजिशन में डिस्कस किया हूँ फिर आपसे आज क्योंकि समराइज कर रहा हूँ और इंपोडेंट रूल्स को डिस्कस कर रहा हूँ जो आपकी एक्जाम औरियंटेड है मैंने कहा कि कुछ ऐसे सब्द होते हैं जिनके साथ प्रिपोजिशन का प्रियोग नहीं होता है अब देखें क्या कर रहा है हमने कहा कि कमप्राइज के साथ प्रिपोजिशन नहीं लगता यह यह एरर है इसको हटा दो मतलब दिस बुक कमप्राइज के साथ प्रिपोजिशन नहीं लगता इस टू को हटा हो अर्थार राम रिसेंबल्स हिस फादर या हिस मदर राइट जान दने मेरी बात को मतलब हम important rules discuss कर रहे हैं आपसे parts of speech मैंने पहले ही कहा है introduction chapter में कि यह सारे chapters हम लोग discuss करेंगे और यह सारे chapters हमने discuss किया है आपसे क्योंकि parts of speech English की backbone होती है और पहले जो हमने discuss किया है उस सारे videos को मैं आपसे कहूंगा कि adjective, adverb, pronoun, conjunction, preposition सारे video को अलग-अलग करके देखो और उसे देखने के बाद फिर इस video को देखना आपको समझ में आएगा आगे बढ़ता हूं देखो मैंने कहा कुछ सब्द ऐसे होते हैं जिनके साथ preposition to का प्रयोग होता है और उनके बाद बाद में आएंजी लगता है द्यान देना मेरी बात को जैसे लिखा with a view to, look forward to, addicted to, accustomed to, habituated to, averse to, aversion to, object to, objection to वैसे भी मैं आपको बताओं पहले हम लोग ने डिसक्स किया है preposition के बाद घर किसका होता है? noun का मैंने आप से जब preposition chapter पढ़ाया तो बताया था preposition के बाद घर किसका होता है? noun का two preposition है तो इसके बाद कौन आएगा? noun आएगा noun नहीं आएगा तो इसका substitute किया आएगा? pronoun आएगा pronoun आएगा तो किस case में डालोगे? objective case में डालोगे और अगर pronoun और noun दोनों नहीं आता है अगर verb आता है तो word को क्या करोगे? आएं जी लगाओगे तो हमने कहा कि इन सब्सक्राइल के साथ two लगता है two यहाँ preposition है two का आगए character में Broadway में discuss करूंगा आपको two infinity भी होता है लें discuss करूंगा तो two यहाँ preposition है two के बाद किरिया में आप आएं जी लगाओगे right आगे बढ़ता हूं तो देखो exam पर, he is averse to work hard, नहीं, गलत है, क्या होगा, to preposition है, तो इसको noun बनाओ, आपको working करना पड़ेगा, he is averse to working hard, ठीक है, he walked hard with the view to come first in the class, नहीं यार, to preposition है, view को coming करो, क्योंकि preposition के बाद घर किसका होता है, noun का होता है, और क्रिया को noun बनाना है, तो क्या करना पड़ता है, आएंजी लगाना पड़ता है, देखो हमने आएंजी लगा है, he walked hard with the view to coming first in the class, ठीक है, आगे बढ़ता हो, अब अगला rule हमने डाला, आपको हमने pronoun chapter में इसको discuss किया हो, ल हो मैं, आप इसका जो है, एक तरह से कहलो कि conclusion निकल रहा है, हाँ, और आप इस rules को दिमाग में रखना, वो सारे पढ़ने के बाद, देखने के बाद, इस rules को दिमाग में रखना, exam के errors आप से बाहर नहीं जाएंगे, मैंने का work के पहले, subjective case, work के बाद, objective case, preposition के बाद, objective case, work म के बाद, objective, preposition के बाद, objective, work में आई दी के पहले, adjective, काओके सर, देखो, me is a good boy, गलत है यार, यह वर्ब है ना, helping work है यार, work मतलब क्या, helping work हो सकता है, main work हो सकता है, तो यह मी नहीं होगा, subjective case होगा ना, आमने का ना, subjective case, तो subjective case क्या होता है, I होगा, I am a good boy, right, आगे बढ़ता तो देखो, यहां क्या हो, I gave him a book, क्योंकि वर्ब है, वर्ब के बाद, पुर्णाओ, objective case, subjective नहीं हो सकता है, ठीक है, किरिया के बाद, पुर्णाओ, objective case में, अब देखो, I told him to do this work, अब यहां ही लगा, यह गलत है, क्योंकि टोल्ड वर्ब है, वर्ब के बाद, पुर्णाओ objective case में तो I told him to do this work राइट, हाँ, आगे ध्यान देना मेरी बात को समझ में आगे आपको मतलब मैंने आपको यह बताया कि ऐसे एक सी और दिमाह में रख लो यार पहले मतलब subjective और बाद मतलब objective वर्ब के पहले subjective वर्ब के बाद objective प्रिपोजीशन के पहले subjective प्रिपोजीशन के बाद objective ध्यान देना मेरी बात को ठीक है? तो यह हमने इस रूल में बताया आपको कि वर्ब के पहले subjective वर्ब के बाद objective प्रिपोजीशन के बाद objective और एक कुछी जह आमने बोला कि वर्ब में आई एंजी के पहले adjective आता है क्यों कहा हमने आपको यह बात बताओ क्योंकि वर्ब का आई एंजी form क्या होता है noun होता है और noun की विशेष्टा कौन बताता है अब बताओ noun की विशेष्टा adjective बताता है ठीक है बात सुझ में आ रही है नहीं आ रही नाउन की विशेष्टा कौन बताता है adjective बताता है और हम लोगों ने जाना है कि किरिया का fourth form noun होता है तो सुभाविक है अगर आपको वर्ब जैसे अगर वर्ब आएंजी दिखे और उसके पहले आपको क्या डालना हो तो क्या डालेगा adjective डालेगा ठीक है तो मैं फिर आपसे कह रहा हूँ एक बार और कि हम लोग यह जो आपका अगला segment जो हमने शुरू किया है यह parts of speech is the backbone of the English grammar उस parts of speech के summary को अखिले साब से discuss कर रहा है जो आपका exam oriented होगा मैं लिखके दे रहा हूँ यह error oriented होगा यह सारे rules को दिमाग में रखना आपको मैं फिर कहूँगा broad concept के लिए मेरे individual chapter को देखो adjective, adverb, conjunction, preposition, pronoun इस सारे chapter को देखो और इसकी summary के लिए इसकी summary के लिए अगर इस सब को देख लेते हो और अपने आपको command करना है तो फिर आप मेरे इस chapter को देखना और इसमें हमने आपको detection of errors का उसको confine करने की कोशिस किया है बहुत limited rules में maximum output देने की कोशिस किया है minimum input, maximum output इस सारे rules अपने दिमाग में रखना उसको वहाँ पढ़ना उसके बाद इसको पढ़ना इसको इस वीडियो को देखना फिर हमें बताना comment जरूर करना remark जरूर देना ठीक है? और मैं लिख के देता हूँ errors आपके हाँ से निकल के नहीं जाएगा ओके? once again thanks for watching Akhleis Kumar on Unacademy have a great day good morning to all of you once again hardly welcome in Unacademy thanks for being associated with Unacademy you are watching Akhleis Kumar